The students of BSc agriculture part second. आज हम डिस्कस करेंगे बफेलो फ़ार्मिंग के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं, कैटल के अंदर काऊ और बफेलो दो मेन मेजर एनिमल्स हैं मिल्क प्रोडक्शन के लिए। तो मिल्क प्रोडक्शन में अभी जो ट्रेंड देखा गया है, वो फैट परसेंटेज के हिसाब से जो डेयरी फार्मर हैं या डेयरी जो इंडस्ट्री है, फैट परसेंटेज के हिसाब से ही मिल्क का कॉस्ट निकालते हैं और दूध में कितना फैट है उसी आधार पे मिल्क का रेट डिसाइड होता है। तो इन सब कारण की वजह से अब फार्मर जो है बफेलो को ज़्यादा महत्व देने लगा, गाय को कम महत्व देता है। अधिकतर देखा गया है कि ज़्यादातर फार्मर बफेलो रखते हैं दूध का फैट की वजह, प्रोडक्शन की वजह से। दो तरह की बफेलो होती है अपने इंडिया में पाई जाने वाली, इंडिया और पाकिस्तान में मेन रूप से रिवर बफेलो होती है जो मिल्क प्रोडक्शन के लिए पाली जाती है। स्वयं बफेलो मीट के लिए पाली जाती है जो कि अपने इंडिया में नहीं होती, ये बहुत कम दूध देती है, ये चाइना थाईलैंड वगैरह में पाली जाती है, वो मीट पर्पज़ से होती है। जो रिवर बफेलो है यानी अपने में पाई जाने वाली इंडिया के अंदर मेन जो नस्लें उसकी मुर्रा और मेहसाना, जाफराबादी, जाफराबादी नस्ल विशेष रूप से पाले जाने वाली, फैट परसेंटेज बहुत हाई होता है इसका। इसलिए जाफराबादी नस्ल को फैट बारह से तेरह परसेंट तक फैट पाया जाता है। तो ये भैंसों में सबसे अधिक दूध देने वाली नस्ल कहलाती है और फैट परसेंटेज ज़्यादा होता है। मुर्रा नस्ल पॉपुलर है, मेहसाना, मुर्रा, नीली ये मेन नस्लें हैं। भैंसों के बारे का बिहेवियर देखा जाए तो एक प्रॉब्लम भैंसों में अक्सर देखने को आती है, इसमें लेटेंट हीट की प्रॉब्लम रहती है, यानी इसका अपने करेक्टर नहीं दिखाती हीट में आने के, और इसी वजह से क्या होता है कि आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन फेलियर होता है इसमें। तो इसका पूरा रिकॉर्ड रख करके अपन भैंस साधारण भाषा में बोले तो खाली नहीं जाए, इसलिए उसका ध्यान रख करके और एआई कराया जाता है। ज़्यादा अच्छा होगा कि उसका टाइम आए, उसके हीट पीरियड जो आवे उस समय उसको एआई करा दें, तो आगे पीछे भी अगर रहेगा तो उसका सही रूप से एआई हो जाने पर सक्सेसफुल उसका सक्सेसफुल प्रेगनेंसी रहेगी और सही टाइम पे आपको उसका रिजल्ट मिल जाएगा। इसमें अक्सर हम ड्राई पीरियड बहुत कम लेते हैं, लेकिन मिल्क प्रोडक्शन अच्छा हो जाने के कारण भैंसों को पालने का क्रेज बढ़ा है। नो डाउट कि अगर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन निकालें तो बफेलो जो है इनपुट ज़्यादा है बफेलो में, चारा दाना गाय के कंपेयर में ज़्यादा देना पड़ता है, परंतु इसका मिल्क काफ़ी महँगा बिक जाता है। फैट परसेंटेज ज़्यादा होने से, इसकी घी और फैट की मात्रा अधिक होने की वजह से फार्मर को ये फ़ायदा पहुँचाने वाली फार्मिंग है, इसलिए आजकल बफेलो ज़्यादा रखते हैं। मैनेजमेंट में और विशेष रूप से थोड़ा सा इनको ध्यान देना पड़ता है, पानी से नहलाना, खुरारा करना और बहुत ज़्यादा गर्मी और सर्दी से बचाने के लिए शेल्टर, जैसा कि डायग्राम में देख रहे हैं आप फोटो में, आवश्यकता होती है। और पेट में कीड़े, पैरासाइट्स वगैरह भी जल्दी इसके अंदर अटैक करते हैं, इसलिए उनको समय समय पर बाहर के कीड़े और पेट के पैरासाइट मारने के लिए दवा देते रहना चाहिए। मिल्किंग के लिए बहुत ज़्यादा अगर बफेलो रखते हैं तो मिल्क मशीन की ज़रूरत पड़ती है, अदरवाइज आप मिल्क मैन से भी दूध निकाल सकते हैं। दूध में फैट ज़्यादा होने से कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम होती है, लेकिन फैट के आधार पर दूध अच्छा बिकता है। और जो ऐसी नस्लें जो काफ़ी प्रोडक्शन देती है, आज की आज की तारीख में अस्सी हज़ार से एक लाख रुपए तक की एक भैंस का कॉस्ट आता है। तो इन सब बातों को देखते हुए अपन बफेलो फार्मिंग को महत्व देते हुए सही दाना, हरा चारा दाना खिला के और एनिमल को हम पाल सकते हैं और इससे अच्छा प्रोडक्शन ले सकते हैं।